नमस्कार, KSP Music Classes में आपका स्वागत है और आज हम सीखेंगे शादी में ढूलक कैसे बजानेगे, तो आज ये स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करनेक से पहले मैं आपको बता दूँ कि हमारे पास 7 स्टेप्स हैं, जिनको हम बजाएंगे, सीखेंगे, और उन 7 स्टेप्स को दो भागों में डिवाइट करेंगे, पहले 4 और बाद में 3, 4 और 3 अलग अलग भागों में इनको डिवाइट करेंगे, तो पहले 4 और उसके बाद में 1,2,3 तो पहले सीखेंगे 1,2,3,4 steps कौन से हैं और फिर सीखेंगे 1,2,3 क्वाई स्टार्ट करते हैं पहले 4 steps 1 यह हमारा step number 1 है base पर और step number 2 में ताली की साथ इस ताली की साथ में base बजाना है 2 इस तरह से दोनों हातों से 2 step number 3 उपर की तरफ तीम फिंगर से step number 3 and step number 4 दोनों हातों से step number 2 की तरह इस तरह से पर यह हमारे 4 steps होते है 1,2,3,4 इवार देखते है 1,2,3 and 4 यह हमारे 4 steps होते है अब हम अगले next 3 steps सीखेंगे वह सिर्फ ताली पर है 1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2,3,2 के साथ में यहां पर हम काप दगाएंगे इस तरह से 2 यह आपका 2 रहे तरह से step number 2 इन 4 और 3 steps के बीच में एक मातरा का हमने ग्याब रखना है और एक एक करके steps को बजाना है तो आईए देखिए कैसे बजाने है अब इसको प्रैक्टिस कैसे करने है हमने काउंटिंग करने है इस अंदाज में इसको बजाना है इस तरह से स्लोली स्लोली प्रैक्टिस करने है इस फिर से देखिए कि आपको आपको आसानी से बजाने लग जाएंगे और इसली कोई टॉप नहीं है एक बार में फिर से आपको फास में बजाते हैं इक चीज में आपको और बताना चाहता हूं इसमें हम जब भी स्टार्ट करेंगे इस प्रकार को तो इसको हम फूर्थ स्टेप से स्टार्ट करेंगे 123 four और 4 के बाद हम बजाते हैं 123 तो 4 से start करेंगे 123 अर उसके बाद फिर हम 1 से start करेंगे continue करेंगे 1 से एक बार देखिए कैसे 1 4 से start करेंगे 4 step हमारा है ये और उसके बाद हम जाते है 1 2 3 तो 4 1 2 3 और उसके बाद में 1 2 3 4 1 2 3 इस तरह से एक बार फुच्छे देखिए इस तरह से तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो कि यह वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें नमस्क्राइब